हेलो एवरीवन, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Studycoach91 YouTube channel में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोग के बैक पेपर के रिकॉर्डिंग बात करने वाला हूं। एक्चुअली दोस्तों कई स्टूडेंट्स कमेंट कर रहे थे कि सर जो है अभी तक रिजल्ट नहीं आया है और एग्जामिनेशन फॉर्म भरा जा रहा है, तो अगर सर रिजल्ट आता है, बैक आ जाती है तो क्या होगा। कुछ लोग कमेंट कर रहे हैं, कुछ लोग भैया व्हाट्सएप पर पूछ रहे हैं और कुछ लोगों की भैया मतलब पहले की बैक है वो कब होगी, बैक पेपर का फॉर्म कब भरा जाएगा, ये सभी जानकारियाँ आप लोग को इस वीडियो में आज जानने को मिलेगी कि कब की अगर बैक लगी है आपकी तो वो एग्जाम कब होगा, अगर जो रिजल्ट आता है उसमें अगर बैक लग जाती है तो उसका एग्जाम कब होगा। पूरी डाउट्स आप लोग की क्लियर हो जाएगी। तो वीडियो के साथ आप सभी लोग पूरा अंत तक बने रहिएगा। दोस्तों अगर फिर भी आपकी कोई डाउट रह जाती है, क्लियर नहीं हो पाती इस वीडियो के माध्यम से, तो आप लोग जो है कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा, ठीक है। तो भैया देखिए, सबसे पहले मैं आप लोगों की बात करता हूं कि अगर आपका बैक लगा है, जो आप लोगों का रिजल्ट आने वाला है, अगर उसमें बैक लग जाता है तो आप लोगों का जो है बैक पेपर कब होगा। भगवान न करे कि किसी स्टूडेंट्स का बैक लगे, लेकिन बाई चांस लग जाता है तो ध्यान दीजिए, अगर आप फर्स्ट सेमेस्टर का पेपर दिए थे, क्योंकि भैया ऑड सेमेस्टर का रिजल्ट आने वाला है, यानी कि फर्स्ट, थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर की, ठीक है। तो अगर आप फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट्स थे, फर्स्ट सेमेस्टर का एग्जाम दिए थे, अगर आपका उसमें बैक लग जाता है तो देखिए अभी तक जो नियम है इस समय चल रहा है वो ऑड सेमेस्टर का बैक पेपर ऑड सेमेस्टर में होगा। लेकिन पहले क्या था कि भैया चाहे ऑड में लगे या इवन में, अगले सेमेस्टर में करा दिया जाता था, ठीक है। क्योंकि भैया मैं अपनी बात बता दूं तो मेरी खुद की बैक लगी थी फर्स्ट सेमेस्टर में, जिसका एग्जाम सेकेंड सेमेस्टर में हो गया था और उसमें क्लियर भी हो गए थी, ठीक है। तो भैया यार इस डिप्लोमा में या फिर बीटेक वगैरह में बैक लगना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन यार बैक पेपर आप लोग का फाइनल ईयर में ना लगे, आप लोग बने रहिए, बैक पेपर के सभी डाउट्स जो है मैं क्लियर करूंगा। तो देखिए इस समय जो नियम चल रहा है, अगर आपका फर्स्ट सेमेस्टर का जो रिजल्ट आता है उसमें अगर आपकी बैक लगती है तो भैया थर्ड सेमेस्टर में आप लोग का उसका बैक पेपर होगा, ध्यान रहे अगले सेमेस्टर में। लेकिन अगर नियम फिर से चेंज हो जाता है इस बार फिर भी, तो भैया हो सकता है इसी सेमेस्टर में करवा दें, ठीक है। लेकिन अभी तक जो नियम है, अभी तक फिलहाल इसके बारे में Official Notice नहीं आई है कि आप लोग की जो ऑड सेमेस्टर में बैक लगेगी वो इवन में भी हो सकती है, ठीक है। लेकिन देखिए अगर आपका थर्ड सेमेस्टर में बैक लगती है तो आपका फिफ्थ सेमेस्टर में होगा, क्योंकि भैया इस समय जो नियम है ऑड सेमेस्टर का बैक ऑड सेमेस्टर में होगा, इवन सेमेस्टर का बैक इवन सेमेस्टर में होगा, ठीक है। लेकिन दोस्तों ये नियम जो है फाइनल ईयर में चेंज हो जाती है। अगर फाइनल ईयर में जो फिफ्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट्स एग्जाम दिए हैं, अगर उनका बैक लगता है तो उनका सिक्स सेमेस्टर में उसका एग्जाम होगा, ध्यान दीजिए, ठीक है। अगर आप फाइनल ईयर में हैं और किसी भी सेमेस्टर में बैक लग रहा है, ठीक है, आप इस बार जो है अगर आप सिक्स सेमेस्टर का इस बार एग्जामिनेशन फॉर्म भर रहे हैं, आपका किसी भी सेमेस्टर में बैक है, चाहे वो फर्स्ट सेमेस्टर का हो, सेकंड सेमेस्टर का हो, थर्ड सेमेस्टर का हो, फोर्थ, किसी भी सेमेस्टर का हो, फिफ्थ सेमेस्टर का हो, तब भी आपका एग्जाम भैया सिक्स सेमेस्टर में होगा, ठीक है। तो आप लोग अच्छे तरीके से प्रिपरेशन कीजिए। और हाँ भैया मैं एक बात और आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि आप लोग यार अच्छे तरीके से पढ़ाई कीजिए कि बैक वगैरह ना आए, और खास करके फाइनल ईयर में बैक ना आए, क्योंकि भैया आप लोगों की जो मार्कशीट मिलती है फाइनल डिप्लोमा की, उसमें सिर्फ फाइनल ईयर के मार्क्स हर एक सब्जेक्ट के अंकित रहते हैं, यानी कि लिखे रहते हैं, और बाकी फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के पूरी सब्जेक्ट जो है नहीं लिखे रहते हैं, उसमें सिर्फ थर्टी परसेंट और सेवेंटी परसेंट निकाल करके लिखी जाती है। तो भैया आप सभी लोग यार अगर मान लिया लग जाती है फर्स्ट ईयर में तो उसे हर हाल में यार सेकेंड ईयर तक आप लोग अपनी पूरी बैक को क्लियर कर लीजिए, ठीक है। और हाँ भैया सिक्स सेमेस्टर में किसी भी हाल में बैक मत छोड़िएगा। अगर मान लिया फाइनल ईयर में भी लग गई तो सिक्स सेमेस्टर में हर हाल में आप इस अपॉर्चुनिटी को मिस मत कीजिएगा। फिफ्थ सेमेस्टर में अगर मान लिया बाई चांस आपकी बैक लग जाती है तो आप उसे सिक्स सेमेस्टर में हर हाल में क्लियर कर लीजिएगा। अदरवाइज आप भैया दो दो मार्कशीट वगैरह लेकर के घूमेंगे और साथ में आप लोगों को बीटेक वगैरह में एडमिशन भी नहीं मिल पाएगा, ठीक है, क्योंकि तब तक आपका अभी डिप्लोमा कंप्लीट नहीं रहेगा। तो भैया बैक पेपर का लेकर के यही आप लोगों को बताना था। अगर फिर भी आपकी कोई डाउट्स है तो आप लोग जो है हमें कमेंट करके ज़रूर पूछेगा। अब हम बात करते हैं आप लोग की भैया एग्जाम, अ, बैक पेपर का फॉर्म जो है वो कब भरा जाएगा। तो देखिए अभी तक भैया रिजल्ट नहीं आया है, इसलिए अभी तक कंफर्म नहीं है कि किन स्टूडेंट्स का बैक लगेगा, किन स्टूडेंट्स का जो है बैक वगैरह नहीं लगा है, ठीक है। तो देखिए Official Notice आप लोग की एग्जामिनेशन फॉर्म को भरे जाने को लेकर के छः मई को जारी किया गया था, ठीक है। नहीं देखे हैं आप सभी लोग जाकर के देख सकते हैं। Official Notice में बताया गया था कि आप लोग की एग्जामिनेशन फॉर्म जो है वो नौ मई शाम से जो है भरा जाना स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन भैया नौ क्या दस मई से भी स्टार्ट नहीं हुआ, ये स्टार्ट हुआ है ग्यारह मई से, ठीक है। हो सकता है एग्जामिनेशन फॉर्म की डेट को बढ़ाया जाए, वो, वो तो फिलहाल छोड़िए क्योंकि वो आपके कॉलेज वालों को करना है, आप लोग को सिर्फ प्रिंट आउट ले जा करके सिग्नेचर करके अपने कॉलेज में जमा कर देना है, ठीक है। अब देखिए आप लोगों की Back Paper Form कब भरा जाएगा, तो देखिए जो नोटिस आई थी उसी में लिखा गया था कि Back Paper Form भरने के लिए मतलब फिर से आपको सूचित किया जाएगा बाद में, ठीक है। और हाँ अगर आपका बैक वगैरह लगता है तो आप लोग की भैया रिजल्ट, रिजल्ट इतना तो कंफर्म है कि आप लोग की एग्जाम के पहले आएगी, और रिजल्ट डेट की बात करें तो इसी महीने में लास्ट तक आप लोग का रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। तो भैया रिजल्ट आने के बाद में सभी की कंफर्म हो जाएगी कि किसकी जो है किसका बैक है। तो भैया इस बार जो है बैक पेपर का फॉर्म पहली बात तो कौन कौन भर सकते हैं। देखिए इवन सेमेस्टर में अगर आपका किसी का भी बैक लगा हो, ठीक है, इवन सेमेस्टर में यानी कि सेकेंड फोर्थ सेमेस्टर में अगर आपका बैक लगा हो तो आपको तो भैया बैक देने का इसमें मौका मिलेगा, ठीक है। और अगर आप फिफ्थ सेमेस्टर का इस बार जो रिजल्ट आ रहा है, अगर आप फिफ्थ सेमेस्टर में अगर उसमें भी बैक अगर आपका लग जाता है तो भी आप लोग बैक पेपर देने के लिए एलिजिबल है। तो भैया देखिए आप सभी लोग यार पढ़ाई कीजिए, पहली बात तो मेन चीज़ें फोकस आप लोग पढ़ाई की अपने इवन सेमेस्टर पर फोकस कीजिए, ठीक है। लेकिन दोस्तों अगर आप फिफ्थ यानी कि लास्ट सेमेस्टर में हैं तो आप लोग भैया बैक पेपर पर भी ध्यान दीजिए, विधिवत ध्यान दीजिए। वैसे देखिए फिफ्थ सेमेस्टर में या लास्ट ईयर में बैक पेपर कोई भी एग्जामिनर या जो कॉपी चेक करते हैं वो लगाना नहीं चाहते हैं, लेकिन अगर आपकी भैया मतलब एकदम लोचा है कॉपी में तो भैया उनकी भी मजबूरी है, ठीक है। तो भैया इस तरीके से आप लोगों का बैक पेपर।
जाएगा, कब भरा जाएगा? आ, रिजल्ट आने के बाद। रिजल्ट आने के लगभग अगर मैं एक्सपेक्ट करूं, रिजल्ट आने के लगभग एक हफ्ते के अंदर आप लोग का बैक पेपर फॉर्म भरा जाएगा, क्योंकि भैया आप लोग की निर्धारित की गई है 15 जून से एग्जाम कराए जाने की, ठीक है। हो सकता है एग्जाम में एक दो दिन इधर उधर हो, ठीक है। फिलहाल अगर कोई अपडेट आता है तो मैं आप लोग को जरूर दूंगा, ठीक है। अगर दोस्तों ये मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और साथ में टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा लेटेस्ट अपडेट को पहले पाने के लिए, क्योंकि भैया कभी कभी उस टाइम वीडियोज आती है जिस टाइम मैं कहीं बिजी रहता हूँ या फिर कहीं मतलब अलग मैं रहता हूं, इसलिए जो वीडियोस को नहीं बना पाता हूं, तो भैया टेलीग्राम चैनल पर अपडेट दे देता हूं। तो इसलिए मैं आप लोगों को बार बार कहता हूं कि यार टेलीग्राम चैनल को आप सभी लोग ज्वाइन कर लो, ठीक है। अब देखिए इसमें भी अगर आपकी बैक पेपर की डाउट क्लियर ना हुई हो तो आप सभी लोग यार कमेंट करके जरूर पूछेगा, बिल्कुल कमेंट बॉक्स खुला हुआ है आपके लिए, और हाँ वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। बाकी दोस्तों मिलते हैं फिर हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट जानकारी या किसी नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए बाय, जय हिंद।